ipl2025 के लिए चार कप्तान हुए फिक्स, तो चार कप्तानों की हो गई है छुट्टी, जबकि दो कप्तान अभी भी खेल रहे हैं 50-50। जी हाँ, यहाँ पर 2025 की आईपीएल के लिए धूम मचनी शुरू हो गई है। सभी लोगों को ipl2025 का बेसब्री से इंतजार है, लेकिन उससे पहले इंतजार है ipl2025 के लिए होने वाले मेगा ऑक्शन की। लेकिन मेगा ऑक्शन से पहले सभी लोगों की नजरें टिकी हुई है 31 अक्टूबर पर, जिससे पहले की जारी करनी है सभी टीमों को अपनी अपनी रिटेंशन लिस्ट, क्योंकि इसी रिटेंशन लिस्ट से तो पता चलेगा कि कौन किस टीम की कप्तानी करने वाला है और कौन अपने कप्तान की छुट्टी करने वाला है। वैसे आपको बता दें कि ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि चार टीमों ने अपने कप्तान की छुट्टी अभी से तय कर दी है, तो चार टीमों ने अपने कप्तान भी तय कर दिए हैं। तो आखिर कौन से वो कप्तान है जिनकी छुट्टी हो गई है और कौन से वो कप्तान है जिन पर उनकी टीम ने भरोसा जताया है और कौन से दो कप्तान ऐसे हैं जो अभी भी फिफ्टी फिफ्टी झूल रहे हैं। जिन कप्तानों की पूरी तरह से छुट्टी कर दी गई है उन चार कप्तानों में से पहले कप्तान तो है आरसीबी के फॉफ डु प्लेसिस। जी हाँ, फॉफ डु प्लेसिस के बारे में बिल्कुल कंफर्म है कि भले ही उनकी टीम उनको रिटेन करेगी लेकिन उनको कप्तान नहीं बनाएगी। यह सुनने में तो आ रहा है कि शायद विराट कोहली को एक बार फिर से आरसीबी की कमान सौंपी जा सकती है। इस बारे में आप अपनी राय जरूर कमेंट करें कि क्या आरसीबी की कप्तानी फिर से विराट कोहली को कर लेनी चाहिए। नंबर दो पर जिस कप्तान को उनकी टीम रिटेन नहीं करेगी उनमें श्रेयस अय्यर भी हैं। केकेआर को पिछली बार चैंपियन बनाने वाले चैंपियन कप्तान श्रेयस अय्यर को इस बार उनकी टीम रिटेन नहीं करने वाली, ये बिल्कुल श्योर है, पक्की खबर है। नंबर तीन कप्तान जो है जिनकी छुट्टी हो चुकी है वो है शिखर धवन, पंजाब के कप्तान, क्योंकि इन्होंने क्रिकेट से संन्यास ले लिया है, तो ऐसे में अब एक कप्तान तो रहेंगे नहीं, पंजाब को नए कप्तान की तलाश रहेगी। नंबर चार पर जो कप्तान है वो है एलएसजी कप्तान लोकेश राहुल। पिछले सीजन से ही लगातार खबरें आ रही हैं कि पिछले सीजन से ही लगातार खबरें आ रही हैं कि लोकेश राहुल एलएसजी को छोड़ेंगे और जाएंगे कहां पर, तो इस पर और जाएंगे कहां पर इस बारे में अभी बिल्कुल पक्की खबर आ रही है कि लोकेश राहुल अब सीधा आरसीबी में पहुंचेंगे। यानी अगर विराट कोहली कप्तान नहीं बनते हैं तो klrahul को वहां कप्तान भी बनाया जा सकता है, ऐसी खबरें आ रही हैं। तो ये तो थे वो चार कप्तान जिनकी की टीम है उनको कप्तान इस बार नहीं बनाने वाली है। अब बात करते हैं उन चार कप्तानों की जिनको उनकी टीमें फिर से कमान सौंपने के बारे में श्योर हो चुकी हैं, बिल्कुल पक्की बात है। अब बात करते हैं उन चार कप्तानों की जिनको कि उनकी टीमें फिर से कमान सौंपने वाली हैं, फिर से वही कप्तानी करने वाले हैं ipl2025 के सीजन में भी। तो इनमें चेन्नई सुपर किंग के कप्तान ruturajgaikwad टॉप पर आते हैं। इन पर पूरा भरोसा सीएसके जताएगी। पिछली बार भी इन्होंने अच्छी कप्तानी की थी। महेंद्र सिंह धोनी ने खुद इनको अपना उत्तराधिकारी घोषित किया है, तो इनको कप्तानी से हटाने का सवाल ही खड़ा नहीं होता है। धीरे धीरे परिपक्व हो जाएंगे। हालांकि पिछले बार प्लेऑफ में ये सीएसके को नहीं पहुंचा पाए थे, लेकिन फिर भी सीएसके का प्रदर्शन अच्छा ही रहा था। नंबर दो पर है संजू सैमसन, जो कि राजस्थान रॉयल्स के कप्तान है और इस बार भी कप्तानी करते नजर आएंगे। पिछले बार राजस्थान रॉयल्स को इन्होंने करिश्माई प्रदर्शन करवाया था। राजस्थान रॉयल्स ने लगातार मैच जीते थे और बेहद शानदार प्रदर्शन करके इन्होंने सबका भरोसा जीता था। तो निश्चित तौर पर संजू सैमसन यहाँ इस बार भी कप्तानी करते नजर आएंगे। नंबर तीन पर कप्तान रहेंगे हैदराबाद के पैट कमिंस।
हैदराबाद की टीम को इन पर पूरा भरोसा है। पिछली बार भी पैट कमिंस की कप्तानी में हैदराबाद ने बेहद शानदार प्रदर्शन किया था और एसआरएच की कप्तानी हमें 2025 के सीजन में भी पैट कमिंस करते नजर आएंगे। नंबर चार पर है मुंबई इंडियंस के कप्तान हार्दिक पांड्या। इनको भी एमआई इस बार भी कप्तान ही बनाएगी और वो लगातार इनको कप्तान ही बनाए रखेगी। हालांकि पिछला सीजन इनका कप्तानी के तौर पर अच्छा नहीं गया था, मुंबई इंडियंस का प्रदर्शन काफी खराब रहा था, लेकिन फिर भी मुंबई इंडियंस का इन पर भरोसा कायम है। अब बात करते हैं उन दो कप्तानों की जो कि अभी भी 50-50 पर झूल रहे हैं। इनमें आते हैं दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान rishabhpant, जिनके बारे में खबर है कि ये केकेआर जा सकते हैं, केकेआर की कप्तानी कर सकते हैं। और अभी हाल ही में एक नया समीकरण भी सामने आया है कि यहां पर rishabhpant पंजाब में भी जा सकते हैं, पंजाब के कप्तान बनाए जा सकते हैं, क्योंकि पंजाब ने हाल ही में रिकी पॉन्टिंग को अपना मेंटर घोषित किया है और रिकी पॉन्टिंग और rishabhpant दोनों ही दिल्ली कैपिटल्स में साथ रहते हुए काफी अच्छी बॉन्डिंग में आ चुके हैं। तो यहां पर कोई ताज्जुब की बात नहीं है कि पंजाब में पहुंच करके rishabhpant कप्तान भी बन जाए। वैसे भी पंजाब के कप्तान शिखर धवन संन्यास ले चुके हैं, तो वहां तो कप्तानी की सीट खाली है। इस 50-50 के झूले में झूल रहे दूसरे कप्तान है shubmangill, जिनके बारे में खबरें आ रही हैं कि गुजरात टाइटंस से ये भी दूर हो सकते हैं। इनको भी कई जगह की ऑफर आ रहे हैं, इनको केकेआर का भी ऑफर आ रहा है कि शायद केकेआर में जाकर के ये कप्तान बन जाएंगे। तो shubmangill का भी गुजरात टाइटंस छोड़ना 50-50 चांस बन रहा है। तो इनके बारे में भी खबरें आ रही हैं कि गुजरात टाइटंस में यहाँ ये भी ज्यादा संतुष्ट नहीं है। कुल मिलाकर के ये थी कप्तानों की पूरी कहानी। तो इस बारे में आप लोगों का क्या विचार है, कौन खिलाड़ी किस टीम की कप्तानी कर सकता है ipl2025 के सीजन में, अपनी राय कमेंट करके जरूर दें। साथ ही स्पोर्ट्स के सभी अपडेट के लिए Safalatanama चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।